नमस्कार भी मुअमदासिफ और आप देख रहे हैं इस पे नई नियोज जे नियोज का मामला जो है वो स्यासे तू लपकरता जा रहा है आज से ठीक दो दिन पहले जे नियोज में जो है कुछ हिंसा की तस्वीर आ रहे थी हम सब जानते हैं कि जे नियोज में ये ऐसा पहली लेकिन अब ये जो है सियासत तूल पकर ले गाए इसको लेकर राजनीती घर्मा गई है और अलग अलग नेता अपनी अपनी राइदे रहे हैं बीजे पी कह रहा है इसका कसूलवार राहूल गांदी जो है इसको मोधी सरकार पर हमला कर रहे हैं बहराल राजनीती में हमसान चलना है बहराल ज्सद्रंद भी खतंग कोना आम लोग चाता है कि आज जो है कोई मीत ना बेचे कोई मुरगा ना बेचे को चिकए नहीं चाहता है। सब चाहता है यह दूसरे नहीं को रोज़गार रहें एक दूसरे twoier उनकी में बरकत हुर उनका reason लेकिन राजनीती नेता करने वाले लोग अपनी राजनीती रूटियां सेखने के लिए लोगों को इसकी आग में जोग देते हैं और वही जो है बर्गलाते हैं कि कोई मीट नहीं बेचेगा तो कोई कोई और यही लेकर हुआ है जेनी इसलिए मैं मीट का जिक्र कर रहा हूँ नवरातरी में हम सब जानते हैं कि किस तरह से मीट से परहेश किया जाता है और इसकी को लेकर जैनी यू बबाल मच गया धूगए हिंसा यहां तक होगी किसी के सीर पुटे तो किसी के हाथ हूगे अब इसको लेकर रहूल गांधी का बड़ा व्याना रायूल गांधी ने कहा कि इसका जिम्हदा रमोडी सका Radio और वो इसलिए क्योंकि आज के देश में जिस तरह से देश में जिस तरह से नफरते फालाई जा रहे हैं वो भी काम BJP के नेता कर रहे हैं अब देखना यह होगा कि आखिर जिस तरह से चात्र फसे हुए हैं और सवाल ये भी कि आखिर ये ऐसा जहर आ गया हिंदू-मुसलिम बला कि आज हिंदूस्तान के कोने-कोने में चला गया ये नई भारत है नई भारत आप लोगों को मुबारक हो लेकिन आप दर्सोकों से मेर कोई नफरत नहीं है ये शिरिफ और शिरिफ नेता बरगलाने और गुम्रा करने की कोशिश करते हैं प्लीज आप साब्धान रहें इन नेताओं के चक्कर में ना परें लाल कि लितना नहीं बाइखा बुदे लितना है श्पेनाइन नीवस्त नमस्क्त करते हैं